So hello dear students, welcome to the Indian Advance Studies. आज के मैं इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स को बता देना चाहूँगा कि Patna University M.Ed, ओके, तो ये जो ना इसमें आपको अप्लाई कैसे करना होता है, आप एलिजिबल कैसे होंगे, आप Admission कैसे ले सकते हैं, राइट। Admission लेने के सारी प्रोसेस, Admission कैसे लेना होता है और Application Form कहाँ पे मिलेगी आपकी, जो भी होगी उसकी सभी प्रोसेस होगी वगैरह होती है, जो इस वीडियो में आपको सारी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस समझाने वाला हूँ एंड स्टेप बाय स्टेप आपको समझ में आएगा, गाइड करूँगा कैसे क्या करना होता है Admission लेने के लिए और सारी चीज़ें लेने के लिए यहाँ पर करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले जो प्रोसेस है आपको यहाँ पर बता देना चाहूँगा कि Application Form फिल करने का होता है, फिर उसके बाद डेट वगैरह जानना ज़रूरी है और पहले तो एलिजिबिलिटी आप जान लीजिएगा कि कैसे आप एलिजिबल होंगे, फिर अप्लाई कर सकते हैं, ओके। फिर यहाँ पर जो है ना सभी इंफॉर्मेशन के बारे में डिटेल्स दी गई है, ओके, ठीक है। तो यहाँ पर उनको क्या देखना होता है, एलिजिबिलिटी देखनी होती है, राइट, एलिजिबिलिटी देखनी होती है, क्योंकि आपको यहाँ पर क्या करना है, Patna University में मास्टर्स एजुकेशन करना होता है, Master of Education, M.Ed courses करना होता है, ठीक है। M.Ed का एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, मतलब जो भी एग्ज़ाम वगैरह रहता है वो कंप्लीट करनी होगी आपको, ओके। तो फिर आपका कंप्लीट हो जाता है M.Ed भी। तो उसके लिए आपको सारी इन्फॉर्मेशन जाननी जरूरी है, Application Form फिल करके Admission लेके सभी पढ़ाई करनी होती है। बट आपको जो एलिजिबिलिटी देखनी है वो यहाँ पर जानना जरूरी है कि आपको कौन से कैसे किस तरह से क्या करना होता है। तो उसके लिए हाईलाइट्स कुछ वगैरह यहाँ पर दे दिए गए, Exam Pattern नेम वगैरह सब यहाँ पर बताया गया। ये, ये जो वेबसाइट है ना, official website है आई ए एस पेपर का, इस वेबसाइट के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन जानने को मिलता है Patna University M.Ed के रिलेटेड। आप सारे के सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले इसी वेबसाइट के थ्रू आप देख पाएंगे, ओके, ठीक है। सो, यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि हाईलाइट्स में मतलब कुछ बताया गया यहाँ पर, मैं देखता हूँ, बताता हूँ आपको क्या लिखा। सिंपली आपको देखना है क्या, आपको पता होना चाहिए जिन बच्चों को भी Admission लेने वाले, एग्ज़ाम देने वाले हैं, ठीक है, उनको पता होना चाहिए एग्ज़ाम का नाम क्या है। तो एग्ज़ाम का नाम आपका Patna University M.Ed, ठीक है, आपका एग्ज़ाम का नाम, ठीक है। तो ये, ये इसका एग्ज़ाम, इसका फुल फॉर्म क्या है, Patna University Master in Education. Exam का टाइप होता है मास्टर इन एजुकेशन है, और लेवल इसका जो होता है स्टेट लेवल का इसका एग्ज़ाम होता है, ठीक है। आप स्टेट लेवल पे एग्ज़ाम देते हैं तो अगर आपका कंपैरिजन होगा ना, इस पूरे स्टेट में कंपैरिजन होगा कि सबसे टॉप कौन सा बच्चा है जो पूरे स्टेट में अच्छे मार्क्स लाया, जो भी होगा, तो वो स्टेट लेवल का एग्ज़ाम होता है पूरा। कंडक्टिंग बॉडी जो होता है प-, Patna University है कंडक्टिंग बॉडी, उसी official website पे सारी इन्फॉर्मेशन मतलब official website पे ही रिलीज होती है, Application Form, एग्जाम डेट वगैरह सारी डिटेल्स। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है ना एग्ज़ाम ड्यूरेशंस वगैरह वो टू आवर्स का रहता है। ऑफलाइन मोड से आपका Application Form नहीं रिलीज़ किया जाएगा। एग्जाम डेट, एग्जाम मोड जो रहेगा ऑफलाइन मोड रहेगा और एप्लीकेशन मोड online मोड से रहेगा आपको। और official website का लिंक ये देख रहे हैं आप, ठीक है, ये देख सकते हैं। तो ये official website का लिंक है, ठीक है। और कुछ हेल्पलाइन नंबर के टेलीफोन नंबर वगैरह सब यहाँ पर दे दिया गया है, ओके। यहाँ पर देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह, ओके। सो फिर यहाँ पर आप देख पाते हैं कि कैसे क्या करना होता है।
नीचे यहाँ पर देख पा रहे हैं, ओके आप देख लिए, ओके अब मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर इवेंट है, ठीक है, एक इवेंट होता है, एक डेट होता है, राइट। तो एक डेट और इवेंट में अलग-अलग यहाँ पर अंतर है। इवेंट क्या है कि आपको कौन से डेट को, मतलब कौन से इवेंट होंगे, पहले तो यहाँ पर देखना है कि आपका Application Form रिलीज़ होने का डेट क्या है, राइट। तो यहाँ पर डेट देखनी है। फिर यहाँ पर देखना है राइट एंड लेफ्ट में साइड में आपको दोनों दिखाई दे रहा है, ठीक है। राइट साइड में देख सकते हैं यहाँ पर डेट है और लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको इवेंट्स है, आधार का एडमिट कार्ड है, एग्जाम डेट है, एडमिशन लिस्ट वगैरह है, Application Form का लास्ट डेट का भी, ये सभी चीज़ें यहाँ पर लिख के आते हैं। ओके, आप चाहें तो official website से भी चेक कर सकते हैं कि आपका ऑफिशियली के कब आपका लास्ट डेट है, कब आपका स्टार्टिंग डेट है, क्या चीज़ रिलीज़ होने वाली, कब होगी, कैसे, तो सब चीज़ें आप official website पर देख पाएंगे, राइट। तो इस सभी की डिटेल्स official website पर मिल जाएगी। ओके, यहाँ पर डेट और देख पाते हैं यहाँ पे कि कौन से दिन को रिलीज़ होगी, बट यहाँ पे एक्चुअली है क्या कि आपका डेट जो है ना फिक्स नहीं है, राइट। तो यहाँ पर जो डेट बताया गया वो फिक्स है नहीं। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो फर्स्ट जुलाई को जैसे कि बोला गया, तो यहाँ पर आपको वो चीज़ मानना नहीं है, मतलब ये अभी क्या सिर्फ एक एग्जाम्पल, एक अजम्पशन के लिए बोला गया कि मतलब ये हमेशा ऐसा होता आ रहा है तो शायद हो, लेकिन अभी हो नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पर डेट अभी ऑफिशियली आई नहीं है। तो यहाँ पर मैं आ, कुछ बता भी नहीं पा रहा हूँ, यहाँ पर कुछ लिखा भी नहीं गया, मतलब कि कौन से दिन को ये आएगा, तो ये कुछ फिक्स नहीं है, बस डेट अभी ऐसा ही बताया गया है और शायद हो सके ऐसा कुछ बोला गया, क्योंकि हमेशा से ऐसा होता आ रहा है तो शायद इस बार भी वही हो। तो यहाँ पर डेट अभी कुछ फिक्स नहीं है, तो official website से डेट आएगा तो आपको उसी डेट पे चेक करनी है। तो चाहे तो आप खुद चेक कर सकते हैं या फिर डेट का वेट करें, बट ठीक है, तो आपको चेक करते रहना क्योंकि आपको अप्लाई करना तो आपको चेक करते रहना चाहिए। तो ये official website का है, लिंक यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये वाला चाहे तो आप सीधा सीधा कॉपी करें, पेस्ट करें, ठीक है, कॉपी और पेस्ट करें अपने ब्राउज़र और क्रोम में चेक कीजिए जा करके official website, ठीक है। तो Application Form पहले तो रिलीज़ होगा, फिर Application Form रिलीज़ होगा, फिर वहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन नेसेसरी डिटेल्स आपको फिल करनी होती है। Candidate must to complete the necessary details in the application form, और uh, सारी इंफॉर्मेशन करेक्ट एंड वैलिड होना चाहिए आपके। ओके, तो Application Form के फीस वगैरह भी लगता है, जहाँ पर 500 as per the application fees details year last date, candidate must have to pay 500 rupees as पर फीस वगैरह जो भी। In case of any changes following the release of the most recent information brochure detail will be updated here, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन देखना हर एक बच्चे को ज़रूरी है। Eligibility Criteria क्या होता है यहाँ पर कि Patna University M.Ed को का यहाँ पर हर बच्चों को जानना ज़रूरी है कि आप एलिजिबल कैसे होंगे, राइट। तो यहाँ पर जिन बच्चों को भी जानना है तो उनको यह देखना होगा कि आप कौन से स्टेट से हैं, ठीक है। तो पटना स्टेट से, राइट। तो जो भी स्टेट आपका वो देखना है। फिर उसके बाद वहाँ पर आपको वो देखना है कि आप उस स्टेट के आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है क्या, वैलिड वैलिड डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप इंडियन सिटीजन से तो आप यस आप अप्लाई कर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं। और आपने प्रीवियस क्वालिफिकेशन में, लास्ट क्वालिफिकेशन में आपने बीएड किया या फिर बीए बीएड किया या फिर बीएससी बीएड, जो भी यहाँ पर बीएलए डीएलए डीएलएड, ये सारे जो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, ओके। तो अंडर ग्रेजुएशन डिग्री आपने ये कंप्लीट किया, राइट। तो अगर आपने एटलीस्ट 50% मार्क्स सिक्योर किया है तो यहाँ पर आप एलिजिबल हो पाते हैं, okay. You are eligible for this university, इस एग्ज़ाम्स के लिए, ओके राइट। तो इस चीज़ के लिए अगर आप uh, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो मैंने बताया आपको, अगर आप इन सब में एलिजिबल हो रहे हैं तो यस आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। तो Application Form फिल कीजिए एंड आपका मेरिट, नाम मेरिट लिस्ट में आएगा, फिर आप अप्लाई कर पाएंगे। कुछ Exam Pattern देखना चाहेंगे आप कि आपका एंट्रेंस एग्जाम में क्या होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं, टोटल मार्क्स या फिर नंबर का हो सकता है आपका 100 क्वेश्चंस रहे। Duration of examination one, one hour and forty minutes, total 100 minutes, okay. Negative marking scheme नहीं रहेगी, मे बी 1 हो सकती है, क्योंकि वहाँ पर अगर आपका मार्क्स माइनस में, मतलब मार्क्स कटते हैं, मतलब जैसे कि मार्क्स जो भी आपने आंसर लिखे वो रॉन्ग आंसर है तो उसके नेगेटिव मार्क्स होते हैं, मतलब वहाँ पर आपको टोटल में से माइनस कर दिया जाता है कि, तो उस पर डिपेंड करता है कि कितना रॉन्ग आंसर आएगा तो उस पर कितना मार्क्स काटा जाएगा, ठीक है। तो ऐसा डिडक्ट कितना किया जाएगा, 1 मार्क्स यहाँ पर लिखा है, आंसर गलत रहेगा तो 1 मार्क्स डिडक्ट कर दिया जाएगा। टाइप्स ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर, अ, क्या रहेगा, BEd program Patna of university entrance would be based on core paper of the 2 year जो भी है, तो उसका यहाँ पर बोला गया है। टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पेपर रहते हैं। सब्जेक्ट्स यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सब्जेक्ट ये सारे सब्जेक्ट रहेंगे, चाइल्डहुड ग्रोथ अप और लर्निंग एंड टीचिंग, बहुत सारे यहाँ पर। एडमिट कार्ड official website पे रिलीज़ कर दिया जाता है, वहाँ पर आपको चेक करने की ज़रूरत है। फिर उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलते हैं वो आपको सही मिलेंगे, ठीक है। वहाँ पर आपको लॉगिन करके आपको अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना होता है, ओके। तो डाउनलोड करके एग्जामिनेशन सेंटर में लेकर के जाना होता है। आपका प्रिंट, एडमिट कार्ड का प्रिंट पेपर फॉर्म में आपका चाहिए होता है, प्रिंट यानी कि जो भी होगा वो पेपर फॉर्म में आपका चाहिए वो ऐसा, ठीक है, हार्ड कॉपी, ओके। रिजल्ट भी सेम आपको official website पे रिलीज़ कर दिया जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा रिजल्ट को, और वहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। फिर सिलेक्शन प्रोसीजर वगैरह यहाँ पर बोल दिया गया है कि जो बेस्ड है आपके मेरिट लिस्ट पे, सिलेक्शन कैसे होंगे आपके मेरिट लिस्ट पे। मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया है तो आप यस आप सेलेक्टेड हैं बस, लेकिन आपको फिर आपको एक काउंसलिंग का प्रोसेस कंप्लीट करनी होगी। जो प्रोसेस आपको वेरिफिकेशंस होते हैं, डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशंस होते हैं, वो वेरिफिकेशन कंप्लीट करना ही करना होगा आपको। करने के बाद आपको क्या करना होगा, फिर आपका मतलब हो गया, वेरिफिकेशन हो गया, देन आपको सीट अलॉट किया जाएगा।
ओके, और कुछ डॉक्यूमेंट्स रहते हैं जो आपको पता होना चाहिए। हर एक बच्चे को यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स पता होना चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पर खुद आकर देख सकते हैं कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और क्या क्या सारी चीज़ें। डॉक्यूमेंट्स कुछ हार्ड नहीं, जैसे कि यहाँ पर आपके मार्कशीट वगैरह लगते हैं, ठीक है। वो जब भी आप Application Form फिल करते हैं ना, आपको डॉक्यूमेंट्स बता दिया जाता है कौन सा कौन सा लगता है। तो यहाँ पर भी लिखा है living certificate, department institute slip, अब मार्कशीट, सर्टिफिकेट्स वगैरह, यही सारे चीज़ें, passport size photo, stamp, colourful photograph जो भी है, ये इस सारे प्रोसेस यहाँ पर ये करना होता है। अगर आपको इनमें से किसी भी प्रोसेस में डाउट होता है ना, तो आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस पेज का लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके जरूर चेक कीजिएगा। And thank you so much for watching my video. Thank you.